शुभ प्रभात बच्चों, आशा है कि आप सब कुशल मंगल होंगे और आपके परिवारजन में सब छोटे बड़े भी स्वस्थ होंगे। बड़ों से याद आया, यानी आपके ग्रैंड पेरेंट्स, आपके दादा दादी, जो आप सबसे खूब प्यार करते हैं। बच्चों, स्मरण रहे कि घर के बड़े बूढ़े घर की नींव होते हैं। बुढ़ापे में इंसान को बच्चों के सहारे की अधिक आवश्यकता होती है। स्टूडेंट्स, आपके न्यू सेशन का आरंभिक पाठ तीन, बूढ़ी काकी भी तो इसी थीम पर आधारित है, जो आपकी hindi पुस्तक उमंग में संकलित है। बूढ़ी काकी मतलब बूढ़ी दादी। इस पाठ के लेखक मुंशी प्रेमचंद जी हैं। उनकी इस कहानी की मुख्य पात्रा बूढ़ी काकी समस्त वृद्ध समुदाय की प्रतिनिधि बनकर उभरी हैं, जो अपने बच्चों और बच्चों के बच्चों यानी पोते पोतियों से स्नेह और समय की आकांक्षा रखती हैं। बूढ़ी काकी के पति और पुत्रों की मृत्यु हो चुकी है। वह अपने भतीजे बुद्धिराम, उसकी पत्नी रूपा और तीन पोते पोतियों के संग रहती है, जिसने काकी की जायदाद अपने नाम लिखवाने से पहले तो उसकी सेवा करने के खूब वायदे किए थे, लेकिन जायदाद हाथ में आते ही उस चलने फिरने से लाचार बुढ़िया को दो वक्त का भर पेट खाना पाने के लिए भी परेशान कर दिया। दो सौ रुपये वार्षिक आय देने वाली काकी अपने पोते के शगुन के दिन भी अच्छा भोजन खाने की अपूर्ण लालसा में जूठी पतले खाने को विवश हो जाती है। तो चलिए पाठ की अतिरिक्त जानकारी प्राप्त करने से पहले जरा इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स पर चर्चा कर लें। तो आइए चलते हैं पृष्ठ तेईस पर, जहां हमारा पहला शब्द है मार्मिक और करुणा भरी। जरा इसकी वर्तनी की ओर ध्यान दीजिए। म को आ, म को छोटी ई, ऊपर रेफ, क, मार्मिक और करुणा भरी। क, र को छोटा उ, ण को आ, भ, र को बड़ी ई, करुणा भरी यानी हार्ट टचिंग। अगला शब्द है वृद्धों। व के पैर में री, द को हलंत, ध को ओ, ऊपर बिंदी, वृद्धों यानी बूढ़ों। बच्चों, अगला शब्द जो रेखांकित किया गया है वह है अपेक्षा, लेकिन यहाँ पे बाय मिस्टेक ये गलत है, यहाँ आना चाहिए उपेक्षा यानी टू इग्नोर। अगली पंक्ति की ओर बढ़िए। पश्चाताप, प आधा श, च को आ, त को आ, प, पश्चाताप टू रिपेंट। अगला पाठकों, पाठकों यानी रीडर्स।
चलते हैं अगले शब्द की ओर, जो है सहानुभूति। स, ह को आ, न को छोटा उ, भ को बड़ा उ, त को छोटी ई। सहानुभूति मीन्स सिंपथी। अगला शब्द परिप्रेक्ष्य। प, र को छोटी ई, प के ऊपर ए, आधा क्ष, य, परिप्रेक्ष्य यानी बैकग्राउंड। अगला शब्द है सम्मान योग्य। स आधा म, म को आन, सम्मान, य को ओ आधा ग य, सम्मान योग्य मीन्स रिस्पेक्टेबल। बढ़ते हैं अपने अगले शब्द की ओर, जो है स्वर्ग सिधारे। स्वर्ग सिधारे यानी डेथ। कालांतर। कालांतर यानी काफी समय। अगला शब्द तरुण। त, र को छोटा उ, अण, तरुण मीन्स जवान। अगली पंक्ति की ओर बढ़ते हैं और शब्द देखिए संपत्ति। स के ऊपर बिंदी, प आधे त को छोटी ई, त, संपत्ति मीन्स जायदाद। तो अगला शब्द देखिए वार्षिक आय। व को आ, श को छोटी ई, ऊपर रेफ और क, बड़ा आ, य आय। वार्षिक आय मीन्स एनुअल इनकम। अगला शब्द है तथापि। त, थ को आ, प को छोटी ई, तथापि मीन्स तब भी। अगली पंक्ति में देखिए पहला शब्द सहज। स ह ज, सहज मीन्स आसान। अगला है सज्जन। सज्जन यानी भला आदमी। और अंतिम पंक्ति में देखिए तीव्र। त को बड़ी ई, व के पैर में पदेन, तीव्र यानी तेज। अगले पैरा की पहली पंक्ति में पहला शब्द है संपूर्ण। स के ऊपर बिंदी, प को बड़ा उ, अणय के ऊपर रेफ, संपूर्ण यानी सारे। बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आप साथ साथ इन कठिन शब्दों के अर्थ लिख रहे होंगे ताकि आप इस पाठ को आसानी से समझ सकें। तो आइए अगले शब्द पर, जो है अनुराग। अनुराग यानी स्नेह। भय। भय का मतलब है डर। इसी पंक्ति में दूसरा शब्द है चबैना। च ब को ए, न को आ, चबैना यानी चने। अगली पंक्ति शब्द रक्षागार। र क्ष को आ, रक्षा, ग को आर, रक्षागार यानी सेफ प्लेस। यद्यपि, य द के पैर में हलंत, य प को छोटी ई, यद्यपि यानी चाहे। अगली पंक्ति का पहला शब्द लोलुपता। ल को ओ, ल को छोटा उ, प त को आ, लोलुपता यानी लालच। इसी पंक्ति का अंतिम शब्द देखिए सुलभ। स को छोटा उ, ल भ, सुलभ यानी आसान। अगली पंक्ति में आइए और शब्द देखिए स्वार्था अनुकूलता।
ये शब्द दो शब्दों के मेल से बना है, स्वार्थ प्लस अनुकूलता। आधा स व को आ, थ को आ ऊपर रेफ, न को छोटा उ, क को बड़ा उ, ल त को आ। स्वार्थानुकूलता मीन्स सेल्फिशनेस। अगला शब्द आरोपण यानी पैदा। आगे की ओर बढ़ते हुए हम अगले शब्द को रेखांकित करेंगे, तिलक। यहाँ तिलक का भाव है शगुन। उत्सव, उ आधा त स व, उत्सव यानी फ़ंक्शन। प्रबंध, प के पैर में पदेन, ब के ऊपर बिंदी ध, प्रबंध मीन्स अरेंजमेंट। व्यस्त, आधा व य आधा स त, व्यस्त यानी बिजी। नेक्स्ट वर्ड है भट्टियों, ब ट के पैर में हलंत, ठ को छोटी ई, य को ओ और बिंदी, भट्टियों यानी चूल्हों। बढ़ते हैं अगली पंक्ति की ओर जहां शब्द है कड़ाह। कड़ाह यानी बिग पोट्स यानी बड़े बड़े बर्तन। नेक्स्ट वर्ड है पकवान। पकवान यानी डिशेस। आगे बढ़िए, मसालेदार तरकारी। मसालेदार तरकारी स्पाइसी वेजिटेबल करी। और इस पृष्ठ पर हमारा अंतिम शब्द है क्षुधावर्धक। क्ष को छोटा उ, ध को आ, क्षुधा, वर्धक व ध के ऊपर रेफ क, क्षुधावर्धक यानी टेम्पटिंग। तो बच्चों, ये थे पृष्ठ तेईस के डिफिकल्ट वर्ड्स। तो अब हम इसकी रीडिंग शुरू करते हैं और फिर से चलते हैं पहली पंक्ति की ओर। यह मार्मिक और करुणा भरी कहानी है जिसमें परिवार के सदस्यों द्वारा वृद्धों की उपेक्षा दर्शाई गई है। अंत में बहुरूपा वृद्ध सास के प्रति किए गए पर पश्चाताप करती है। बूढ़ी काकी के प्रति परिवार की उपेक्षा से पाठकों के मन में वृद्धों के प्रति सहानुभूति उत्पन्न होती है। क्या सचमुच आज के परिप्रेक्ष्य में वृद्धों की ऐसी ही स्थिति है? वे सम्मान के योग्य हैं। आइए समाज की दिशा को बदलें। तो प्यारे विद्यार्थियों, मुंशी प्रेमचंद जी की इस मन को छू लेने वाली कहानी में यही बताने का प्रयास किया गया है कि बड़े बुजुर्गों को समय और सम्मान की आकांक्षा रहती है। आज भी समाज में वे परिवार के सदस्यों की उपेक्षा झेल रहे हैं, जिसे हमें बदलना होगा। तो आओ अब हम विधिवत रूप से इस कहानी का प्रारंभ करते हैं।
उनके पति देव को स्वर्ग सिधारे कालांतर हो चुका था। बेटे तरुण हो होकर चल बसे थे। अब एक भतीजे के सिवाय और कोई न था। उसी भतीजे के नाम उन्होंने अपनी सारी संपत्ति लिख दी। भतीजे ने सारी संपत्ति लिखवाते समय खूब लंबे चौड़े वायदे किए। उस संपत्ति की वार्षिक आय डेढ़ दो सौ रुपये से कम न थी। तथापि बूढ़ी काकी को पेट भर भोजन भी कठिनाई से मिलता था। इसमें भतीजे बुद्धिराम का अपराध था अथवा उसकी श्रीमती रूपा का, इसका निर्णय करना भी सहज नहीं। बुद्धिराम स्वभाव के सज्जन थे, किंतु उसी समय तक जब तक उनके काम पर कोई आंच न आए। रूपा स्वभाव से तीव्र थी, पर ईश्वर से डरती थी। तो बच्चों, इस प्रारंभिक पैराग्राफ में कहानी के पात्रों का परिचय मिल रहा है। बूढ़ी काकी के पति और पुत्र चल बसे थे। उनका भतीजा बुद्धिराम, पत्नी रूपा और उनके दो पुत्र और एक पुत्री लाडली ही अब उनका परिवार था। डेढ़ दो सौ रुपये देने वाली अपनी जायदाद वह सेवा पाने की मिथ्या आशा से इस परिवार के नाम लिख चुकी थी, किंतु भर पेट भोजन भी प्राप्त नहीं कर पा रही थी। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट पैराग्राफ की रीडिंग की ओर। संपूर्ण परिवार में यदि काकी को अनुराग था तो वह बुद्धिराम की छोटी लड़की लाडली थी। लाडली अपने दोनों भाइयों के भय के कारण अपने हिस्से की मिठाई चबेना बूढ़ी काकी के पास बैठकर ही खाया करती थी। यही उसका रक्षागार था। यद्यपि काकी की शरण उनकी लोलुपता के कारण बहुत महंगी पड़ती थी, तथापि भाइयों के अन्याय से कहीं सुलभ थी। इसी स्वार्थानुकूलता ने उन दोनों में सहानुभूति का आरोपण कर दिया था। भाव यह है कि लाडली जो भी अपने भाइयों से छिपकर काकी के पास जाकर खाती थी, इससे काकी का भी जीभ का स्वाद पूरा हो जाता था। शायद इन दोनों के अपने लाभ ने ही इन दोनों में एक अजीब सा स्नेह पैदा कर दिया था। कहानी में आगे नया क्या होने वाला है, इसके लिए बढ़ते हैं अगले पैरा की ओर। रात का समय था। बुद्धिराम के द्वार पर शहनाई बज रही थी। आज बुद्धिराम के बड़े लड़के मुखराम का तिलक आया है। तिलक यानी शगुन, यह उसी का उत्सव है। घर के भीतर स्त्रियां गा रही थी और रूपा मेहमानों के लिए भोजन के प्रबंध में व्यस्त थी। भट्टियों पर कड़ाह रखे थे। एक में पूरियां कचौड़ियां निकल रही थी, दूसरे में अन्य पकवान बन रहे थे।
एक बड़े बर्तन में मसालेदार तरकारी पक रही थी। घी और मसालों की क्षुधावर्धक सुगंध चारों ओर फैली हुई थी। तो बच्चों, कहानी की मुख्य घटना का प्रारंभ इन्हीं पंक्तियों से हो रहा है, जब बुद्धिराम के बेटे मुखराम का तिलक आया। तिलक यानी शगुन। घर में खूब चहल पहल थी। बहुरूपा भोजन आदि के प्रबंध में लगी थी। स्वादिष्ट भोजन की खुशबू घर में चारों ओर फैली हुई थी। ऐसी खुशबू से तो किसी का भी मन ललचा जाए। तो प्यारे विद्यार्थियों, आगे की कथा वस्तु जानने के लिए हमें पृष्ठ 24 पर जाना होगा, जो कि हम अपनी अगली वीडियो में करेंगे। तब तक आप आज पढ़ाए गए पृष्ठ 23 को रिवाइज करेंगे और साथ ही साथ इसके डिफ़िकल्ट वर्ड्स को भी दोहराएंगे। अब हम अपनी अगली वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।